जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी का rankers gk स्टडी चैनल पर स्वागत करता हूं। आज से दोस्तों यूपी पुलिस री एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एक टेस्ट सीरीज लॉन्च किया जा रहा है। यह टेस्ट सीरीज बहुआयामी दृष्टिकोण से बनाया गया है ताकि आपको अन्य परीक्षाओं जैसे एसएससी, यूपीपीएससी, आरओ एआरओ एवं यूपीएससी में भी मदद मिले। तो दोस्तों कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए और साथ में काम कीजिएगा, शॉर्ट नोट भी बनाते रहिएगा ताकि एग्जाम टाइम में आप क्विकली रिवाइज कर पाओ। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अपना पहला प्रश्न। और देखिए प्रश्न अटेंड करने से पहले ना आप एक काम कीजिएगा, वीडियो को रोक के अटेंड कीजिएगा, ठीक है। और जब मैं आंसर बताऊं तो आप मार्क करते रहिएगा आपका कितना करेक्ट हुआ, कितना इनकरेक्ट हुआ। तो चलिए अपने पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चलिए देखते हैं अपना पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने है, इसको पढ़िए ध्यान से। पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रसिद्ध असमिया त्योहार है? असमिया त्योहार का मतलब असम से संबंध रखने वाला त्योहार। तो ऑप्शन ए है मकर संक्रांति, ऑप्शन बी है युगादी, ऑप्शन सी है ओणम, ऑप्शन डी है रोंगाली बिहू। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर है option number D Rongali Bihu. तो अब देखिए, जैसे हमने बात किया था बहुआयामी दृष्टिकोण, मतलब कि इर्द गिर्द की बातों को भी देखते चलेंगे। तो असम से संबंध रखने वाला एक अन्य प्रमुख त्योहार है कली गोपाल। क्या नाम है दोस्तों? कली गोपाल, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखिएगा। अब देखिए दोनों त्योहारों को याद रखने के लिए मैं एक निमोनिक्स बोलूंगा, उसको आप रट लीजिएगा। वो क्या है? असम की बहू काले गोपाल के साथ भाग गई, ठीक है। एक बार और बोलते हैं, असम की बहू काले गोपाल के साथ भाग गई, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों ये याद हो चुका है आपको। तो बहू से हो गया बिहू और काले गोपाल से हो गया कली गोपाल, ठीक है। अब देखिए ये आपके स्तर की बात हो गई। अगर बड़ा एग्जाम देते हैं आप तो वहां पे आपसे प्रश्न बनता है कि जो बिहू त्योहार है वो असम में मनाया जाता है, लेकिन क्यों? तो क्यों का जवाब है दोस्तों, यह फसल पकने की खुशी में मनाया जाता है। अगर आपसे एक स्टेज और आगे बढ़ के पूछा जाए कि जो बिहू शब्द है वो किन्होंने दिया, तो दोस्तों वह वहां पे रहने वाली एक जाति है दिमासा, तो उन लोगों ने यह शब्द दिया था बिहू। अगर आपसे एक स्टेज और आगे जाके मैं प्रश्न पूछूं कि बिहू शब्द को पहले किस नाम से जानते थे, तो दोस्तों वो हो जाएगा बीसू, ठीक है। तो इतनी बात आप याद रखिएगा। चलिए अब हम बात करेंगे दूसरे प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भाषा को केंद्र सरकार द्वारा शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है? तो चार ऑप्शन है, अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं हूं, है ना। तो ए है गुजराती, बी है तमिल, सी है मराठी, डी है मलयालम। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी तमिल भाषा, ठीक है। अब देखिए किसी भी शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त करने के लिए कुछ विशेष मापदंडों को पूरा करना होता है, तो वो हम जान लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपसे प्रश्न बन सकता है कि तमिल भाषा को शास्त्रीय भाषा की दर्जा दी गई है, लेकिन किस वर्ष? तो इसको 2004 में दी गई थी और केंद्र सरकार के द्वारा दी गई थी। मापदंड भी जान लीजिए। देखिए उसे पहली बात तो बहुत प्राचीन होने की आवश्यकता है, दूसरी बात क्या है, उसकी एक विशिष्ट विरासत होनी चाहिए। तीसरी बात क्या है दोस्तों, उस भाषा में बहुत ही अधिक साहित्य की रचना होनी चाहिए, ठीक है। और यह तीनों मापदंड पूरा करती है कौन, तमिल भाषा, इसलिए इसको मिला है शास्त्रीय भाषा का दर्जा, ठीक है। तो आपसे प्रश्न अब कैसे भी पूछे तो ये प्रश्न आपसे बन जाएगा। चलिए अब हम देखेंगे अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीसरा, काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो पढ़ते हैं आपके लिए प्रश्न। पुष्कर मेला कहाँ आयोजित होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ए है जोधपुर, बी है अजमेर, सी है जयपुर, डी है उदयपुर। तो दोस्तों इसमें जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अजमेर में। अब देखिए एक दो पॉइंट और जान के चलते हैं। अजमेर कहाँ पे है दोस्तों? पहली बात तो अजमेर है राजस्थान में, ठीक है। तो अगर अजमेर ना देके अगर राजस्थान ऑप्शन में हो तो इसको ट्रिक कीजिएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए निम्नलिखित में से ऊँटों के लिए कौन सा मेला प्रसिद्ध है, तो दोस्तों याद रखिएगा पुष्कर मेला। किसके लिए प्रसिद्ध है? ऊँटों के लिए, ठीक है। ऊँटों का भी मेला इसको बोला जाता है, ठीक है। चलिए आपने इसको तो जान लिया। अगर हम बात करें अन्य मेलों के बारे में, जैसे 2024 का यूपी पुलिस का जो पेपर हुआ था उसमें एक प्रश्न बना था कि हाथियों के लिए प्रसिद्ध निम्नलिखित में से कौन सा मेला है, तो दोस्तों ये है हरिहर मेला, ठीक है। कौन सा मेला है? हरिहर। ये कहाँ पे लगता है दोस्तों? बिहार में। कहाँ पे? बिहार में। किस लिए फेमस है? हाथियों के लिए। इस हरिहर मेला को दो अन्य नामों से भी जाना जाता है, उनको भी जान लीजिए, ठीक है। एक नाम है सोनपुर का मेला, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, सोनपुर का मेला। और जो लोकल लोग हैं वहाँ के, जो स्थानीय लोग हैं, उस मेले को छतरपुर के मेले के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही फेमस प्रश्न बनता है और बड़ा ही अच्छा टॉपिक है, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए प्रश्न नंबर चार देखिए, बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट के प्रणेता कौन थे? ठीक है, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको लगेगा, लेकिन ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। ए है नंदलाल बोस, बी है बीसी सान्याल, सी है जामिनी राय, डी है अवनींद्र नाथ टैगोर। तो दोस्तों इसमें right answer option number D, Abanindranath Tagore. Bengal school of art के ये प्रणेता थे। तो इसी में अगर एक स्टेज आगे आपसे बढ़ के प्रश्न पूछा जाए कि बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट को मतलब प्रचार प्रसार कौन किया इसका, ठीक है, तो वह एक अंग्रेज थे, उनका नाम था ईवी हैवल, ठीक है। तो वो भी आप याद रखिएगा, क्या नाम था? ईवी हैवल, ठीक है। तो इनका भी नाम याद रखिएगा। चलिए अब हम देखेंगे प्रश्न नंबर पाँच, लोक चित्रकला मधुबनी किस राज्य में लोकप्रिय है? तो दोस्तों ये बहुत सारे एग्जामों में पूछा जा चुका है और पूछे जाने की संभावना भी है।
तो ए है पश्चिम बंगाल, बी है उड़ीसा, सी है बिहार, डी है असम। तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिहार में। मधुबनी पेंटिंग ये बड़ा ही फेमस है, इसको जीआई टैग भी मिल चुका है। तो कुछ जीआई टैग से रिलेटेड बात कर लेते हैं कि इसको कब जीआई टैग मिला, ठीक है। तो दोस्तों इसको 2005 में जीआई टैग मिल चुका है मधुबनी पेंटिंग को। अगर हम यहाँ पे जीआई टैग की बात करें कि भारत में जीआई टैग कब से प्रारंभ हुआ, ठीक है। सबसे पहले जीआई टैग का अगर आपसे फुल फॉर्म ही पूछ लिया जाए तो वो भी याद रहना चाहिए। जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन होता है इसका फुल फॉर्म। क्या होता है दोस्तों? Geographical identification. भारत में कब से प्रारंभ है? 2003 से, ठीक है। अगर पूछा जाए आपसे प्रश्न कि पहला कौन सा प्रोडक्ट था या फिर कौन सा कल्चर था जिसको जीआई टैग मिला, तो दोस्तों भारत में दार्जिलिंग का चाय सबसे पहला प्रोडक्ट है जिसको जीआई टैग मिला, ठीक है। तो दार्जिलिंग चाय कब मिला? 2003 को, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर 6 पे। अब यहाँ से हम देखेंगे भारतीय संविधान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो प्रश्न नंबर 6 बहुत ही फ्रिक्वेंटली पूछे जाने वाला प्रश्न है, ठीक है। और आपके एग्जाम में बहुत ही मतलब देखिए, अगर आपका एग्जाम है पुलिस का, ठीक है, तो कानून और व्यवस्था से रिलेटेड प्रश्न बनते हैं, तो ये आपके लिए स्वाभाविक है, इंपॉर्टेंट है, है ना। तो कानून के शासन की अवधारणा निम्नलिखित की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेषता है। तो आपको देश का नाम बताना है जिसके संवैधानिक प्रणाली की विशेषता क्या है, कानून का शासन। तो ए है ब्रिटेन, बी है यूएसए, सी है फ्रांस, डी है स्विट्जरलैंड। तो दोस्तों इसमें right answer option number A Britain, ठीक है। अब देखिए कानून का शासन, जिसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, रूल ऑफ लॉ, ठीक है, क्या बोलते हैं, रूल ऑफ लॉ। चलिए हमने प्रश्न नंबर छः के ऊपर बात कर लिया है। अब एक दो पॉइंट इसमें और भी जान लीजिए साथ में। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि यूएसए के संविधान से भारत में क्या लिया गया है, ठीक है, तो जो मौलिक अधिकार होता है फंडामेंटल राइट्स, ये यूएसए के संविधान से लिया गया है, ठीक है। और जो भारत में प्रेसिडेंट का पोस्ट है वो भी यूएसए से लिया गया है। लेकिन दोस्तों अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है वो किस देश के संविधान की मतलब एक प्रणाली व्यवस्था है, तो दोस्तों वो हो जाएगा आयरलैंड, ठीक है। क्या हो जाएगा? आयरलैंड, ठीक है। तो जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन का जो प्रणाली है वो आयरलैंड से ली गई है और जो प्रेसिडेंट का पोस्ट है वो यूएसए के संविधान से लिया गया है। अगर आपसे पूछ लिया जाए फ्रांस से क्या लिया गया है, तो दोस्तों फ्रांस से अपने संविधान में जो आपका उद्देशिका है, जिसको हम प्रियम्बल के नाम से जानते हैं इंग्लिश में और उसको हम हिंदी में बोलते हैं उद्देशिका, ठीक है। तो उसमें अगर हम बात करेंगे तीन शब्द हैं, ठीक है। एक तो स्वतंत्रता, ठीक है, एक मिनट, इसमें स्वतंत्रता, ठीक है, याद रखिएगा ये प्रश्न पूछा जा चुका है एग्जामों में, तो पूछने की संभावना बनी रहती है। स्वतंत्रता, समता, ठीक है, और एक शब्द और है बंधुता, ठीक है। ये तीनों शब्द दोस्तों कहाँ से लिए गए हैं? फ्रांस के संविधान से। और कहाँ पे ये मेंशन है? भारतीय संविधान के उद्देशिका में, प्रियम्बल में, प्रस्तावना में, ठीक है, तीनों बात एक ही है। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे। तो चलिए अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही सिंपल है, ध्यान से देखिए। भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? तो आपके सामने ऑप्शन है, ए है भारत के राष्ट्रपति, बी है भारत के मुख्य न्यायाधीश, सी है भारत के प्रधानमंत्री, डी है राज्यसभा के सभापति, ठीक है। तो प्रश्न नंबर सात आंसर है दोस्तों वो होगा भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो भारतीय संविधान के संरक्षक कौन है? भारत के मुख्य न्यायाधीश। थोड़ा सा इनके बारे में हम और जान लेते हैं, ठीक है, इस प्रश्न के बारे में। अगर भारत के राष्ट्रपति के ऊपर बात करें, ठीक है, तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारतीय संविधान में एक राष्ट्रपति होना चाहिए, ठीक है, भारत के लिए एक राष्ट्रपति होना चाहिए, उसका प्रावधान कहाँ पे है? तो अनुच्छेद बावन में। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि जो भारतीय संघ है, ठीक है, उसका जो कार्यकारी शक्ति है या फिर कार्यपालिका प्रमुख कौन है, तो दोस्तों वो हो जाते हैं आपके राष्ट्रपति, और उसका जो प्रावधान है वो अनुच्छेद तिरपन में लिखा गया है, ठीक है। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस अनुच्छेद से संबंधित है दोस्तों, तो वो हो जाएगा अनुच्छेद चौवन। अगर पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति के निर्वाचन की जो पद्धति है, जो प्रणाली है, वो किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद पचपन, ठीक है। अगर पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद छप्पन। अगर पूछ लिया जाए कि पुनर्, जैसे मान लीजिए राष्ट्रपति एक बारी पोस्ट से हट जाता है, दोबारा से उसको राष्ट्रपति बनना है, तो उसके लिए प्रावधान किसमें है, तो अनुच्छेद संतावन। अगर पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति बनने के लिए कौन सी योग्यता होनी चाहिए, तो उसका प्रावधान अनुच्छेद अंठावन में लिखा है, ठीक है। अगर हम बात करें राष्ट्रपति के पद के लिए क्या-क्या शर्त आपको पूरी करनी होती है, उसके लिए अनुच्छेद उनसठ में प्रावधान है, ठीक है। राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत शपथ लेते हैं, ठीक है, ओथ लेते हैं, ठीक है, शपथ ग्रहण करते हैं, तो वो है अनुच्छेद साठ, ठीक है, साठ। अगर बात करें राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की जो प्रक्रिया है, इसका वर्णन किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद इकसठ, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, इनको एक बारी रुक के आप रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठ देखिए ध्यान से। भारतीय लोकतंत्र के आदर्श हमें संविधान में कहाँ देखने को मिलते हैं, बताइए। तो ए है प्रस्तावना में, बी है भाग तीन में, सी है भाग चार में, डी है भाग एक में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तावना में, ठीक है। तो प्रश्न नंबर एट काफी इजी लगा आपको कि जो भारतीय लोकतंत्र है उसका जो आदर्श है वो आपको देखने को मिलता है प्रस्तावना में। प्रस्तावना के ऊपर हम थोड़ा सा और बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम बात करें प्रस्तावना की, ठीक है, तो इसको एक अन्य नाम से जानते हैं जिसको हम उद्देशिका कहते हैं। और ऐसा माना जाता है जो भारतीय संविधान के निर्माता थे उनके मनोभाव को दर्शाता है प्रस्तावना, ठीक है। अगर इसको हम बात करें कि प्रस्तावना किन की देन है, ठीक है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की देन है प्रस्तावना, ठीक है। उन्होंने एक प्रस्ताव पेश किया था, ठीक है, उद्देश्य प्रस्ताव, और इसी को बाद में प्रस्तावना के नाम से जाना गया, ठीक है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए प्रस्तावना आ गया है, तो एक दो बात और हम डिस्कस करके आगे बढ़ते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। अगर पूछ लिया जाए प्रस्तावना जो लिखा गया है, ठीक है, तो लिखने की जो शैली है वो किस संविधान से लिया गया है दोस्तों, तो वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अब बढ़ेंगे हम आगे और देखेंगे अपना अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ। तो चलिए, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और काफ़ी एग्जामों में पूछा जाने वाला प्रश्न है, है ना। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह में प्रयुक्त कानून के समक्ष समानता वाक्यांश कहाँ से उधार लिया गया है, बताइए। ए है यूएसए, बी है जर्मनी, सी है ब्रिटेन, डी है ग्रीस। तो दोस्तों प्रश्न नंबर नौ का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, ब्रिटेन से, ठीक है। अब इससे रिलेटेड हर एक प्रश्न से जैसे रिलेटेड हम बात कर रहे हैं कुछ, तो इसमें भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पे कुछ दिया गया है, ठीक है, पढ़िए इसको। तो देखिए अगर पूछा जाए जो आपातकाल का प्रावधान है, जो भारत में इमरजेंसी लगती है, ठीक है, जैसे उन्नीस सौ छिहत्तर का जो राष्ट्रीय आपातकाल बड़ा ही प्रसिद्ध है, ठीक है, तो ऐसी जो इमरजेंसी का प्रावधान है ये भारतीय संविधान में किस देश के संविधान से लिया गया है, तो दोस्तों जर्मनी से, ठीक है। अब देखिए आपातकाल की बात हो रही है तो कौन-कौन से आपातकाल होते हैं उसको भी आप मेरे साथ जल्दी से रिवाइज कीजिए, ठीक है। तो आपातकाल दोस्तों भारत में तीन प्रकार के हैं और तीनों में आपसे अनुच्छेद अगर पूछा जाए तो अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल का प्रावधान है, ठीक है। अगर हम बात करें अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में तो दोस्तों इसको प्रेसिडेंट रूल और राज्य आपातकाल के नाम से भी जानते हैं। अगर बात करें अनुच्छेद तीन सौ साठ का तो इसमें वित्तीय आपातकाल की बात करते हैं, ठीक है। अब यहाँ से अगर आपसे एक प्रश्न और पूछा जाए कि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान नागरिक के कौन से अधिकार या फिर किस अनुच्छेद को सस्पेंड नहीं किया जाता है, ठीक है, तो दोस्तों अनुच्छेद बीस और इक्कीस के अंतर्गत जो अधिकार आपको मिले हैं उन्हें सस्पेंड नहीं किया जाता है राष्ट्रीय आपातकाल के भी दौरान, ठीक है। अब अनुच्छेद बीस में क्या है दोस्तों, अगर कोई भी आपके अगेंस्ट कार्रवाई होती है, ठीक है, तो उस पे क्या होता है कि अगर आपको कोई सजा सुनाई गई है, ठीक है, तो इमरजेंसी के दौरान ऐसा नहीं है कि नियम कानून बदल के आपको दोबारा से उस सजा के लिए दंड दिया जाएगा, ठीक है। और अनुच्छेद 21 में क्या है दोस्तों, अगर आपको जैसे आपका जो गरिमामय जीवन है, ठीक है, और या तो फिर आप कह दें कि जो दैहिक स्वतंत्रता का विषय है उसको खंडित नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका आपातकाल से रिलेटेड प्रावधान। अब हम बात करेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका से, ठीक है, यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या लिया गया। अभी थोड़ी बातें हमने बात करी थी। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत ये लिया गया है, कहाँ से, यूएसए से। राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का जो कार्य है वो भी यूएसए से लिया गया है। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाएगा, इसका भी प्रावधान यूएसए के संविधान से लिया गया है। मौलिक अधिकार हमने देख लिया था। न्यायिक समीक्षा तो ये भी लिया गया है यूएसए से। न्यायपालिका की स्वतंत्रता यूएसए से, संविधान की प्रस्तावना यूएसए से, ठीक है। इतना बात आप याद रखिएगा। देखिए ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली बहुत ही फेमस प्रश्न बनता है कि भारतीय संविधान में जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है, संसदीय प्रणाली है, कहाँ से लिया गया है दोस्तों, तो ब्रिटेन से, ठीक है। उम्मीद है कि आप फैक्ट सुनते सुनते थोड़े थक गए होंगे, है ना। तो एक काम कीजिए, पानी पी लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो पानी पीना मत भूलिएगा, सेशन में कम से कम दो तीन बारी आप पानी जरूर पीजिएगा। तो अगले प्रश्न पे बढ़ने से पहले, ठीक है, आप पानी पी लीजिए कि आपका दिमाग ना सुनने के लिए तैयार रहे। चलिए अगला प्रश्न देखिए। चलिए अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर दस पे, संवैधानिक राजतंत्र का क्या अर्थ है। तो चारों ऑप्शन पढ़ देता हूं आपके लिए। ए है राजा संविधान लिखता है, बी है राजा संविधान की व्याख्या करता है, सी है राजा संविधान द्वारा प्रदत्त शक्ति का प्रयोग करता है, डी है राजा लोगों के द्वारा चुना जाता है। तो दोस्तों इसमें प्रश्न ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, राजा संविधान द्वारा प्रदत्त शक्ति का प्रयोग करता है, यही अर्थ है संवैधानिक राजतंत्र का, ठीक है। तो आप याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं। अब हम बात करेंगे भारतीय भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, प्रवाल भित्तियों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से एक को समुद्री पार्क घोषित किया है। तो बताइए इन चारों लोकेशन में से किसको समुद्री पार्क की उपाधि मिली है। तो ए है अंडमान द्वीप समूह को, बी है कच्छ की खाड़ी को, सी है लक्षद्वीप समूह को, डी है मन्नार की खाड़ी को। तो दोस्तों प्रश्न नंबर ग्यारह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कच्छ की खाड़ी को, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें हम प्रवाल से जुड़ी देखेंगे। तो प्रवाल होता क्या है, यह समुद्र में पनपने वाला एक जीव है दोस्तों, ठीक है। और जो आप देखे होंगे डिस्कवरी चैनल पर जो पानी के अंदर सुंदर सुंदर मछलियों वाला एक छोटा सा, छोटा मोटा घास का एक इकोसिस्टम टाइप का दिखाई देता है, तो दोस्तों वो प्रवाल होते हैं, ठीक है। प्रवाल के अवशेष होते हैं जिसमें मछलियां जाके घर बनाती हैं, ठीक है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि समुद्र में जो सबसे अधिक जैव विविधता पाया जाता है वो कहाँ पे पाया जाता है, तो दोस्तों प्रवाल भित्तियों के समूह में, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए प्रवाल कहाँ पनपते हैं, ये प्रश्न आपकी यूपीएससी में पूछा जा चुका है, उसके लिए जो कंडीशन होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उनके पनपने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि टेम्परेचर उस जल का 22 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए, ठीक है। और उनकी जो गहराई होती है वो 200 मीटर तक होती है, ठीक है, और उससे अधिक गहराई में वो नहीं पनपते हैं, ये भी याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे अधिक प्रवाल, ठीक है, कहाँ पे पाए जाते हैं, किस प्रकार के जल में पाए जाते हैं, तो दोस्तों जिस जल की लवणता 27 से 40 परसेंट के बीच में होती है वहाँ पे ये पनपते हैं, और ये मीठे जल में नहीं, ये लवणीय जल में पनपते हैं, ये भी याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए एक प्रश्न आगे बढ़ के, ठीक है, कि सबसे अधिक आपको प्रवाल कहाँ पे देखने को मिलते हैं, किस महासागर में, तो याद रखिएगा प्रशांत महासागर में और हिंद महासागर में, ठीक है। क्यों बताइए, इसका कारण आप बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमने बहुत सारी बातें देख ली। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भारत में प्रवाल भित्तियाँ कहाँ कहाँ पे देखने को मिलती हैं, तो अंडमान और निकोबार में देखने को मिलती हैं, ठीक है। अगर बात करें कच्छ की खाड़ी में, ठीक है, गुजरात राज्य में जो अगर बात करें उत्तर पश्चिमी तट का, ठीक है, वहाँ पे, और केरल के तट पे बात करें, ठीक है, तो वहाँ पे देखने को मिलती हैं, ठीक है। और तमिलनाडु में जो मन्नार की खाड़ी है वहाँ पे भी देखने को मिलती हैं प्रवाल भित्तियाँ, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट लोकेशंस थे, इनको भी आप याद रख के चलेंगे, ठीक है। और देखिए सेशन में हम लास्ट में ना सेशन को क्विकली रिवाइज भी करेंगे कि तुरंत आपका रिवीजन भी हो जाए, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो ए है आंध्र प्रदेश, बी है महाराष्ट्र, सी है तमिलनाडु, डी है गुजरात। तो मेरे प्यारे दोस्तों इसका राइट आंसर जल्दी से बताइए, बहुत ही इजी प्रश्न है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गुजरात, ठीक है। तो भारत की सबसे लंबी तटरेखा कौन सी है? गुजरात की है। अब थोड़ा सा हम तटरेखा से रिलेटेड बात करके ही आगे बढ़ें तो सही रहेगा, ठीक है। तो हम दक्षिण भारत को थोड़ा सा स्केचिंग के माध्यम से देखते हैं, ठीक है। और देखिए मेरा स्केचिंग इतना परफेक्ट नहीं है तो आप मैनेज कीजिएगा, ठीक है। तो ये है दक्षिण भारत, ठीक है, और कलर चेंज करके देख लेते हैं। ये है गुजरात का तट, ठीक है, और इसको काठियावाड़ तट के नाम से जानते हैं। किस तट के नाम से? काठियावाड़। तो ये अगर बात करें तटरेखा इसकी सबसे लंबी है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे छोटी किसकी है, तो दोस्तों वो हो जाएगा गोवा, ठीक है। तो गोवा की तटरेखा सबसे छोटी है। अगर आपसे प्रश्न यहीं पे पूछ लिया जाए कि कितने तटरेखा वाले प्रदेश हैं, ठीक है, तो भारत के दोस्तों नौ तटरेखा वाले प्रदेश हैं। तो ये हो गया आपका गुजरात, यहाँ पे हो गया आपका महाराष्ट्र, ये हो गया गोवा, ठीक है। उसके नीचे आप देख लेंगे कर्नाटका, फिर आप देख लेंगे केरल, उसके बाद आप देखेंगे कौन सा दोस्तों, ये हो गया आपका तमिलनाडु, फिर यहाँ पे देखेंगे आंध्र प्रदेश, उसके बाद देखेंगे उड़ीसा और लास्ट में आप देख लेंगे वेस्ट बंगाल, ठीक है। ये रहे आपके कुछ तटीय प्रदेश, ठीक है। तो नौ प्रदेश हैं, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर तेरह देखिए ध्यान से, और ये काफी सुलझा हुआ प्रश्न है, ठीक है, इसका जवाब आपको पता होना चाहिए। नियमगिरी पहाड़ी कालाहांडी जिले में स्थित है, ठीक है। तो आपको बताना है ये कालाहांडी जिला है कहाँ पे। ए है उड़ीसा में, बी है पश्चिम बंगाल, सी है पंजाब, डी है केरल। तो दोस्तों प्रश्न नंबर तेरह का जो राइट आंसर है वो जल्दी से कमेंट सेक्शन में आप बताइए, उम्मीद है कि आप जरूर जवाब देंगे। तो दोस्तों कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, जल्दी बताइए। इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, उड़ीसा में, ठीक है। मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ, ओके। तो उड़ीसा याद रखिएगा। और नियमगिरी जो पहाड़ी है वो आपको कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलती है और ये उड़ीसा से संबंध रखता है। चलिए अब हम देखेंगे प्रश्न नंबर चौदह, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, बताइए। ए है अनाईमुडी, बी है डोडाबेटा, सी है महेंद्रगिरी, डी है नीलगिरिस। तो इसमें जो राइट आंसर है दोस्तों, यहाँ पे बात है प्रायद्वीपीय भारत का, तो राइट आंसर होगा अनाईमुडी और ये है दक्षिण भारत में, ठीक है। तो यहाँ पे ये केरल और तमिलनाडु के बाउंड्री पे देखने को मिलेगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दूसरा दक्षिण भारत या प्रायद्वीपीय भारत का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत चोटी कौन है दोस्तों, तो वो हो जाएगा डोडा बेटा। ये आपको नीलगिरी पहाड़ी पे देखने को मिलता है। अगर आपसे प्रश्न यहीं पे पूछ लिया जाए कि भारत का सबसे ऊंचा पर्वत चोटी कौन है, तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका के टू, ठीक है। और इसको गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये भी बात आप याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि वर्तमान या फिर संप्रभु भारत का सबसे ऊंचा पर्वत चोटी कौन है, तो ये हो जाएगा कंचनजंगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे संप्रभु भारत का क्या अर्थ है, देखिए अगर भारत की बात करें तो ये के टू हो गया। संप्रभु भारत का मतलब ये है सिक्किम में कंचनजंगा, ठीक है। और यहाँ पे नियम कानून बनाने के लिए भारत स्वतंत्र है। लेकिन ये जो के टू वाला लोकेशन है ये काराकोरम पर्वत श्रेणी पर है और यह वर्तमान में पाकिस्तान के द्वारा जो ऑक्यूपाइड कश्मीर क्षेत्र है वहाँ पे है, ठीक है। अगर ये इसी के बारे में पूछ लिया जाए जो के टू है ये किस पर्वत पे है दोस्तों, तो ये है नंगा पर्वत पे, ठीक है। तो ये भी बात आप याद रखिएगा। चलिए अब हम देखेंगे अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह।
दो नदियों नदियों के बीच के उपजाऊ भूमि को क्या कहते हैं? बड़ा ही सिंपल प्रश्न पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, दोआब। ठीक है, तो आपको यहाँ पे पंच नदियों का दोआब देखने को मिलेगा, जिसको हम पंजाब के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको गंगा यमुना का भी दोआब क्षेत्र देखा जाएगा, जिसको हम प्राचीन में ब्रह्मर्षि के नाम से जानते थे। ठीक है, तो दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र होता है उसको दोआब क्षेत्र कहते हैं। और जो मेसोपोटामिया की सभ्यता विकसित हुई थी दोस्तों, वो दो नदियों दजला और फरात के बीच में विकसित हुई थी। ठीक है, एक दजला थी और एक फरात। तो यहाँ पे मेसोपोटामिया की सभ्यता भी विकसित हुई थी, दजला और फरात दो नदियों के मध्य। ठीक है, तो इसको भी आप याद रखिएगा, ये भी दोआब क्षेत्र में विकसित हुई थी। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर सोलह देखिए ध्यान से। अब हम देखेंगे भारतीय इतिहास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। ठीक है, देखिए सेशन थोड़ा सा डिटेल हो रहा है और यह इसलिए कि आप कम समय में ना ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करें, क्योंकि एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज कर पाते हैं आप तो ज़्यादा प्रश्न करते हैं, राइट। तो आप बिल्कुल धैर्य रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर सोलह देखिए अब, अटक से अटक नामक विजय घोष किससे जुड़ा है, बताइए। ए है मुगलों से, बी है मराठा, सी है सिंधिया, डी है राजपूत। तो दोस्तों राइट आंसर है इसमें ऑप्शन नंबर बी मराठों से। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल है कि जो अटक से अटक है ये शब्द कब आया। ठीक है, तो ये अटाक के युद्ध में आया था 28 अप्रैल सत्रह सौ अंठावन ईस्वी को, जिसमें मराठा साम्राज्य दुर्रानी साम्राज्य का क्या कर रहा था, सामना कर रहा था। ठीक है, तो याद रखिएगा, अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए मराठा साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी, तो शिवाजी महाराज ने की थी, इसको भी आप याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह आपके सामने है, इसको ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ बानवे में गीत गोविंद का अनुवाद किया? ठीक है, यहाँ पे रचना की बात नहीं हो रही है दोस्तों, अनुवाद की बात हो रही है कि किसने अनुवाद किया। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? Option number C, sir William Jones ने। ठीक है, अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए गीत गोविंद की रचना किसने की थी, तो बताइए गीत गोविंद की रचना किसने की थी? तो इसके रचयिता हैं दोस्तों जयदेव। ठीक है, कौन है? जयदेव। ठीक है, तो याद रखिएगा गीत गोविंद में किसका वर्णन है दोस्तों, तो कृष्ण जी के रासलीला एवं अन्य कर्मकांडों का इसमें जिक्र किया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर अठारह देखिए, भूदान योजना की शुरुआत किसने की थी? तो ए है आचार्य नरेंद्र देव ने, बी है राजनारायण जी ने, सी है आचार्य विनोबा भावे, डी है मेधा पाटेकर। ठीक है, तो दोस्तों इसमें right answer option number C, Acharya Vinoba Bhave ने इसका प्रारंभ किया था। तो थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल है कि ये आंदोलन प्रारंभ कब हुआ, ऐसा प्रश्न बने तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी आप याद रखिएगा। ठीक है, तो बाकी बातें आप खुद पढ़िएगा, क्योंकि आ, मैं चाहता हूँ कि कम से कम समय में आप ज़्यादा सीखें। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर उन्नीस देखें। प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है?
मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों के कारण भारत में निम्नलिखित में से किसकी शुरुआत हुई थी? तो ए है द्वैत शासन, बी है स्वराज, सी है भारतीय प्रशासनिक सेवाएं, डी है भारतीय पुलिस सेवाएं। तो प्रश्न नंबर 19 का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, द्वैत शासन। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। और द्वैत शासन को डिटेल में अगर बात करें, ठीक है, तो द्वैत शासन में प्रांतों में दो विषय लाए गए थे। एक को बोलते हैं दोस्तों आरक्षित विषय, ठीक है, और आरक्षित विषय पे कानून बनाने का अधिकार वहां पे जो वर्तमान में गवर्नर या तो वायसराय होते थे उनको होता था, और एक था स्थानांतरित, ठीक है, कौन सा विषय था दोस्तों? स्थानांतरित विषय, ठीक है। तो इस पे जैसे मान लीजिए भारत, भारत के लोकल लोगों के द्वारा जो चुना हुआ मंत्री होता था वो स्थानांतरित विषयों पे नियम कानून बनाता था, ठीक है। आरक्षित विषयों में ज्यादातर कर से रिलेटेड प्रावधान थे और स्थानांतरित विषयों में सेवाओं से रिलेटेड बातें की गई थी, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर देखिए यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब हम देखेंगे प्रश्न नंबर 20। निम्नलिखित में से किस घटना ने भारत में फ्रांसीसियों पर अंग्रेजों का वर्चस्व स्थापित किया? तो आपके सामने ऑप्शन है, ए है बक्सर की लड़ाई, बी है कर्नाटक का युद्ध, सी है वांडीवास की लड़ाई, डी है चिंगेलपुट की लड़ाई। दोस्तों प्रश्न नंबर 20 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वांडीवास की लड़ाई। अब यहाँ पे आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि वांडीवास की लड़ाई हुई कब थी, ठीक है। तो यह दोस्तों 22 जनवरी 1760 को हुई थी, 22 जनवरी 1760। अब देखिए किनके किनके बीच हुई है, ये आपको स्पष्ट दिख रहा है, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य, ठीक है, जिसमें अंग्रेजों का वर्चस्व स्थापित हुआ फ्रांसीसियों के ऊपर, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिएगा। अगर आपसे प्रश्न ये बन जाए कि जो वांडीवास है, जो वांडीवास लोकेशन है, ये किस प्रदेश में है, तो दोस्तों ये तमिलनाडु में है, ठीक है। तो वर्तमान में तमिलनाडु का एक जिला है, ठीक है, जिसका नाम तिरुवनंतपुरम है, ठीक है। तो वहां पे आपको यह लोकेशन देखने को मिल जाता है। चलिए प्रश्न नंबर 21 देखिए। अब हम देखेंगे भारतीय अर्थशास्त्र या भारतीय अर्थव्यवस्था से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। अब मैं फिर से आपसे बोलूंगा आप पानी पी लीजिए, ठीक है, क्योंकि पानी पिएंगे तो ब्रेन को ऑक्सीजन मिलेगा और आप बिल्कुल अटेंटिव होकर लेक्चर को अटेंड कर पाएंगे, ठीक है। तो पानी पीजिए, मैं भी पी लेता हूं। चलिए प्रश्न नंबर 21 को मैं पढ़ देता हूं आपके लिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। गाडगिल फार्मूले ने भारत में किस पंचवर्षीय योजना के उद्देश्यों को प्रभावित किया? तो ए है द्वितीय पंचवर्षीय योजना, बी है चौथी पंचवर्षीय योजना, सी है तीसरी पंचवर्षीय योजना, डी है सातवीं पंचवर्षीय योजना। तो दोस्तों पंचवर्षीय योजना बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है, तीसरी पंचवर्षीय योजना। वैसे अगर आप गूगल पे ब्राउज करते हो तो चौथी पांचवी भी देखने को मिलता है, लेकिन वहां पे दोस्तों ये डायरेक्टली प्रभाव नहीं डाल रहा था जो गाडगिल फार्मूला है, ठीक है। तो आप तीसरी पंचवर्षीय योजना को सही मानेंगे, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं पंचवर्षीय योजनाओं पर, ठीक है। अगर पूछा जाए आपसे प्रश्न कि पंचवर्षीय योजना प्रारंभ कब हुई, ठीक है, तो दोस्तों ये प्रारंभ हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी से, ठीक है। डेट पूछ लिया जाए तो एक अप्रैल, ठीक है। और पहली पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी तक चली थी, ठीक है। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए पहली पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, ठीक है, या फिर जैसे यहाँ पे गाडगिल फार्मूला है तो ये तीसरी पंचवर्षीय योजना को जाना जा रहा है, तो पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे आधारित थी, तो ऐसा आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो पहली पंचवर्षीय योजना दोस्तों, यहाँ पे मैं फर्स्ट फाइव ईयर प्लान लिख देता हूँ और थोड़ा सा बता के चलता हूँ। इसका उद्देश्य था कृषि, ठीक है, और ये जो मॉडल था, जिस मॉडल पे आधारित था, उसको बोलते हैं दोस्तों हेरोल्ड डो, डोमर मॉडल। इसको हम डिलीट करके फिर से दोबारा लिख देते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हेरोल्ड डोमर मॉडल, ठीक है। तो हेरोल्ड डोमर मॉडल, ठीक है, इस पे आधारित थी अपनी पहली पंचवर्षीय योजना, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें दूसरी पंचवर्षीय योजना का, ठीक है, अगर वो पूछ लिया जाए तो ये चली थी आपकी उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ इकसठ के बीच, ठीक है। और इसमें उद्देश्य क्या था दोस्तों, कृषि प्लस इंडस्ट्री, ठीक है। तो इंडस्ट्री सबसे प्रमुख था, तो याद रखेंगे, ठीक है। अब देखिए तीसरी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो आपने देख लिया उन्नीस सौ इकसठ से लेके कब तक चलेगी, छाछठ तक, उन्नीस सौ इकसठ से लेके छाछठ तक। और इसका उद्देश्य दोस्तों कृषि, इंडस्ट्री और आत्मनिर्भरता था, ठीक है। तो यह भी तो तीन देख के चल रहे हैं और आगे भी देखते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए प्रश्न नंबर बाईस देखते हैं। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? बड़ा ही फ्रिक्वेंटली पूछा जाने वाला प्रश्न है। ए है उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में, बी है उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में, सी है उन्नीस सौ छत्तीस, डी है उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों इसमें right answer option number B उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में, ठीक है। एक अप्रैल इसका भी डेट याद रखिएगा, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में आरबीआई की स्थापना हुई थी। और इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था दोस्तों एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अब एक दो बात और भी याद रखते हैं, आरबीआई की स्थापना का जो प्रावधान था वो किस, अगर पूछ ले किस अधिवेशन में आया था, ठीक है, तो उन्नीस सौ पैंतीस के अधिवेशन में इसका वर्णन देखने को मिलता है, ठीक है। अगर इससे रिलेटेड एक और बात करें कि आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों, तो मुंबई में, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। आरबीआई का अगर पूछ ले सिंबल पे कौन सा जानवर या कौन सा पेड़ है, तो दोस्तों इस पे है पाम का ट्री, ठीक है, पाम का पेड़ है, प्लस जो जानवर है वो है दोस्तों टाइगर, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने का कार्य कौन करता है, तो दोस्तों आरबीआई करता है, ठीक है। चलिए अभी इतना ही जानिए, अभी बहुत सारी बातें आरबीआई से रिलेटेड। चलिए प्रश्न नंबर तेईस देखिए, सर्वाधिक कर राजस्व वाले भारतीय राज्य का नाम बताइए। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी महाराष्ट्र, ठीक है। और इसीलिए इसको फिनेंशियल कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं, यानी कि भारत का वित्तीय राजधानी, ठीक है। तो याद रखिएगा भारत का राजनैतिक राजधानी दिल्ली है, ये तो आपको पता ही है। चलिए प्रश्न नंबर चौबीस देखते हैं, राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित में से किस एक तरीके को छोड़कर सभी तरीकों से की जाती है, ठीक है। तो बताइए, ए है सभी व्ययों का योग, बी है सभी आउटपुट का योग, सी है सभी बचत का योग, डी है सभी आय का योग। तो दोस्तों इसमें बचत वाला गलत है, ठीक है। तो अगर हम बात करें भारत में जो राष्ट्रीय आय की गणना होती है वो तीन विधियों से की जाती है। एक है एक्सपेंडिचर मेथड, दूसरा है प्रोडक्शन, तीसरा है इनकम, ठीक है। तो याद रखिएगा। चलिए अगर आपसे प्रश्न मैं पूछ लेता हूं, ठीक है, कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन सा ऑर्गेनाइजेशन करता है, तो दोस्तों याद रखिएगा C S O, central statistical office, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर पच्चीस देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रकार है, बताइए किस प्रकार की भारतीय अर्थव्यवस्था है, ठीक है। टाइम देख लेते हैं, चलिए कोई बात नहीं, उम्मीद करूंगा कि एक घंटे के अंदर कंप्लीट हो और आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग सेशन के लिए rankers gk स्टडी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। ए है स्वतंत्र अर्थव्यवस्था, बी है मिश्रित अर्थव्यवस्था, सी है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, डी है साम्यवादी अर्थव्यवस्था। तो भारतीय अर्थव्यवस्था दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था का एक प्रकार है। मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है, तो दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है जिस अर्थव्यवस्था में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और साम्यवादी अर्थव्यवस्था दोनों का नेचर हो, यानी कि भारत सरकार ऐसा नहीं है कि सभी क्षेत्र में खुद ही कार्य कर रही है, ठीक है। भारत सरकार प्राइवेट कंपनियों को भी प्रमोट करेगी और समाज का जो कल्याण है उसको भी करके चलेगी, ठीक है। तो इन दोनों विषयों को जो ध्यान में रख के अर्थव्यवस्था आगे बढ़ती है उसको हम मिश्रित अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित देशों में से किस देश की अर्थव्यवस्था पूंजीवादी प्रकार की है, तो दोस्तों यूएसए, ठीक है, जर्मनी, इंग्लैंड, इन सभी देशों की जो अर्थव्यवस्था है वो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है, ठीक है। और साम्यवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है दोस्तों, अगर हम बात करें चीन का, ठीक है, रसिया का, तो दोस्तों ये देश क्या है, अपने लोगों के कल्याण के लिए ज़्यादा कार्य करते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एक ही व्यक्ति धनी होते जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे अर्थव्यवस्था को साम्यवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। चलिए चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। अब हम देखेंगे उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, ठीक है। तो आपने उत्तर प्रदेश विशेष बहुत ही पढ़ा है राठी सर से, ठीक है। तो अब हम देखेंगे आपका जो टेस्ट है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का नाम बताइए, जल्दी से बताइए। ए है राम नाईक, बी है श्री विश्वनाथ दास, सी है श्री के एम मुंशी और डी है आनंदीबेन पटेल। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी आनंदीबेन पटेल, ठीक है। तो याद रखिएगा, यहाँ पे अगर हम बात कर लें थोड़ा सा, जैसे हमारा अप्रोच है कि कुछ डिस्कस करके चलना, ठीक है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भारतीय संविधान में, ठीक है, जो राज्यपाल का पद है वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत है, तो दोस्तों अनुच्छेद एक सौ तिरपन, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में क्या है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, और अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में है कि राज्यपाल होने के लिए जो अर्हताएं हैं, जो एलिजिबिलिटी है वो क्या होगी, इसका प्रावधान अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में लिखा गया है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए, देखिए पूछा गया प्रश्न है, पुलिस वाले पेपर में पूछा हुआ प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन है जो राज्य का अध्यक्ष है, ठीक है। तो राज्य का अध्यक्ष दोस्तों राज्यपाल ही होता है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सत्ताईस देखते हैं। उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी त्रिस्तरीय, ठीक है। तो ये तो आपको पता ही होगा, उत्तर प्रदेश के आप जागरूक छात्र हैं, राइट, तो आपको तो ये पता होना ही चाहिए। तो इसमें देख लेते हैं त्रिस्तरीय में पहला है विलेज, ठीक है, और विलेज जिसको हम ग्राम पंचायत के नाम से जानते हैं विलेज लेवल पे। दूसरा है आपका पंचायत समिति, ठीक है, जो आप ब्लॉक लेवल पे देखते हैं, ठीक है। दूसरे को किस नाम से जानते हैं दोस्तों? पंचायत समिति, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि तीसरा स्तर और सबसे उच्च स्तर क्या है, तो वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको देखने को मिलता है और वो है आपका जिला परिषद, ठीक है। तो ये तीन, ठीक है, स्तर आपको देखने को मिलता है उत्तर प्रदेश के स्थानीय स्वायत्त शासन में, ठीक है। तो अब आगे बढ़ा जाए और देखा जाए अगला प्रश्न। यहाँ पे एक चीज और याद रखिएगा, अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए स्थानीय स्वशासन का जो जनक है वो कौन था, ठीक है, तो वो रिपन था, ठीक है। तो याद रखिएगा ये बहुत ही महत्वपूर्ण काम करके गए थे रिपन, ठीक है। वैसे तो अंग्रेजों ने लूटा था, लेकिन देखिए किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? तो ए है उन्नीस सौ सैंतीस, बी है उन्नीस सौ पैंतीस, सी है अठारह सौ छप्पन, डी है उन्नीस सौ इकसठ। तो दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठाईस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, उन्नीस सौ सैंतीस में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया। उसके पहले इसका नाम क्या था दोस्तों?
आगरा और अयोध्या अवध को मिला के एक संयुक्त प्रांत के रूप में इसको जाना जाता था। कब तक? 1902 से जाना जाता था, ठीक है। 1902 से 1937 तक इसको आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था और 1 अप्रैल 1937 से इसको संयुक्त प्रांत के नाम से जाना गया और फिर से 24 जनवरी 1950 से इसको हम जानते हैं किस नाम से? उत्तर प्रदेश के नाम से, और इसकी राजधानी बना दी गई लखनऊ, ठीक है। और इसमें 18 डिवीजन किए गए और 75 जिले सम्मिलित किए गए, ठीक है। तो इतना बात आप याद रख के चलेगा। अब जल्दी से इतना कुछ जानने के बाद कमेंट सेक्शन में बताइए उत्तर प्रदेश की स्थापना दिवस किस डेट को मनाई जाती है। मैं नहीं बता रहा, जल्दी से जवाब दीजिए कमेंट सेक्शन में। चलिए प्रश्न नंबर 29 देखते हैं। उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? बताइए। ए है फतेहपुर सीकरी, बी है लखनऊ, सी है जौनपुर, डी है आगरा। तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन हो गया, उम्मीद है आप जवाब दे पाएंगे। राइट आंसर है option number A Fatehpur Sikri, ठीक है। अब इसकी स्थापना किसने की? तो दोस्तों अकबर ने की थी, ठीक है। कब की थी प्रश्न पूछा जाए तो 1571 में, ठीक है, 1571 ईस्वी में, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 30 देखते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, वही बातें हैं जो मैंने आपको बताया, ठीक है। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर 31। अब यहाँ पे हम देखेंगे करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन, ठीक है। तो साथ में करंट अफेयर भी अगर होता चलता है साथ में, ठीक है, तो आप करंट अफेयर को भी ध्यान से देखेंगे, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में मैंने देखा था प्रत्येक पेपर में कम से कम, अ, 7 प्रश्न, ठीक है, current affairs थे, थे। तो करंट अफेयर पढ़ते रहिए, अ, राठी सर से, और फिर जैसे भी आपको लगता है और यहाँ पे टेस्ट देते रहिए, है ना। तो प्रश्न नंबर 31 पढ़िए ध्यान से। हाल ही में भारत और यहाँ पे जो गैप है इसको फिल कीजिए, ने विधि एवं विवाद की, ठीक है, समाधान के क्षेत्र में, विधि एवं विवाद के समाधान के क्षेत्र में सहयोग से संबंधित समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो बताइए भारत ने किस देश के साथ साइन किया है ये ट्रीटी? तो ए है ओमान, बी है सिंगापुर, सी है तंजानिया, डी है बांग्लादेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सिंगापुर के साथ, ठीक है। चलिए अपना अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 32। चुनाव आयोग ने अर्जुन पुरस्कार विजेता शीतल देवी को अपना राष्ट्रीय दिव्यांग आइकन घोषित किया है। वह किस खेल से संबंधित है? बताइए किस खेल से संबंधित है? ए है गोल्फ, गोला फेंक, बी है शूटिंग, सी है तीरंदाजी, डी है टेनिस। तो दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी तीरंदाजी से, ठीक है। और देखिए ये जम्मू कश्मीर से बिलोंग करती हैं और इन्होंने अर्जुन पुरस्कार जीता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, अगर पूछ ले मतलब कहाँ से संबंध रखती हैं तो जम्मू कश्मीर से, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 33।
दिल्ली के उदय भाटिया और हरियाणा की मानसी गुप्ता को 14 मार्च 2024 को डायना स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है आपको बताना है। तो प्रश्न नंबर 33 का दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी मानवीय कल्याण के लिए दिया जाता है डायना स्मृति पुरस्कार। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दो तीन प्रश्न आपको करंट अफेयर में ढूंढना पड़ेगा, खुद पढ़ के निकालना पड़ेगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए उल्टा कि डायना स्मृति पुरस्कार मानवीय कल्याण के लिए दिया जाता है तो निम्नलिखित में से किन्होंने इसको विजित किया या फिर किनको दिया गया, तो उदय भाटिया और मानसी गुप्ता। ठीक है, तो इस तरह से भी आपसे प्रश्न बन सकते हैं, तो आप याद रख के चलिएगा। चलिए प्रश्न नंबर 34 देखिए। हाल ही में भारतीय सेना ने पाकिस्तान सीमा के पास कहाँ पहला अपाची, यहाँ अपाचे लिखा हुआ दैट इज अपाची, लड़ाकू हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन का स्थापना किया है। ठीक है, कहाँ पे स्थापित किया है, तो इसमें देखिए दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जोधपुर में। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 35 देखते हैं। तमिलिसाई सुंदरराजन ने राज्यपाल पद से इस्तीफा दे दिया है, तो राज्यपाल अपना इस्तीफा किसे सौंपता है, यह आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो ए है राष्ट्रपति, बी है प्रधानमंत्री, सी है मुख्यमंत्री, डी है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो दोस्तों 35 नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। ठीक है, और जैसे अभी हमने आपको काफ़ी बातें बता दी है राष्ट्रपति से रिलेटेड कि राष्ट्रपति का जो पद होता है वो अनुच्छेद एक सौ सॉरी अनुच्छेद बावन में है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 36 देखते हैं। निम्नलिखित में से किसको हाल ही में प्रतिष्ठित पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है option number A, Ratan Tata. Ratan Tata को महाराष्ट्र रत्ना का भी अवार्ड हाल ही में दिया गया है। ठीक है, 2023 में, तो याद रखिएगा महाराष्ट्र रत्न अवार्ड महाराष्ट्र का सबसे उच्च अवार्ड है और ये किनको मिला है? रतन टाटा को। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 37 देखिए। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में जनजातीय संस्कृति और विरासत के संरक्षण और संवर्धन केंद्र की आधारशिला रखी है? तो बताइए। ए है छत्तीसगढ़, बी है झारखंड, सी है असम, डी है मणिपुर। तो दोस्तों प्रश्न नंबर सैंतीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है झारखंड। ठीक है, तो याद रखिएगा अगर हम झारखंड से जुड़ी दो तीन नदियों की बात करें तो आपको वहां पे एक नदी देखने को मिल जाती है बराकर, और बराकर नदी पर दो बांध देखने, तीन बांध हैं। ठीक है, तो एक का नाम है दोस्तों मैथान, ठीक है, वो भी याद रखिएगा। और अगर बात करें दूसरा तो तिलैया बांध भी इसी पे है। अगर तीसरे की बात करें तो बाल पहाड़ी बांध भी बराकर नदी पर है। ठीक है, तो ये भी आप साथ में याद रखिएगा। दामोदर नदी घाटी परियोजना जिसका प्रारंभ फर्स्ट पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ था और ये भी इसी नदी पर है। किस पे बताइए? दामोदर नदी पर। और कहाँ पे है दामोदर नदी? झारखंड में बहती है और हुगली में जाकर मिल जाती है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 38 देखिए।
भारत सरकार ने हाल ही में किस राज्य के माजुली मास्क को भौगोलिक संकेत का दर्जा दिया है? तो बताइए, ए है मेघालय, बी है सिक्किम, सी है अरुणाचल प्रदेश, डी है आसाम। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर होगा आसाम, ठीक है। और माजुली द्वीप है, एक नदी द्वीप है, किस नदी का ये माजुली द्वीप है? तो दोस्तों अगर प्रश्न बने तो ब्रह्मपुत्रा नदी में स्थित यह एक नदी द्वीप है माजुली, ठीक है, जो विश्व की सबसे बड़ी नदी द्वीप है, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर उनतालीस देखिए, पंद्रह से सत्रह मार्च 2024 तक रूसी राष्ट्रपति का चुनाव राष्ट्रपति के रूप में यहाँ पे किसे चुना गया है? ठीक है, तो राष्ट्रपति चुनाव हुआ है कहाँ पे? रूस में। तो दोस्तों वही है, व्लादिमीर पुतिन को ही चुना गया है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर चालीस देखते हैं। अब हिंदी के हम दस प्रश्न देखेंगे, तो जल्दी जल्दी से जवाब आप देते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में हिंदी का वेटेज बहुत अधिक है। अगर आप आर ओ आर ओ का एग्जाम देते हैं तो भी आपके एग्जाम में हिंदी का बहुत वेटेज है। बाकी U P S C, U P P S C अन्य एग्जामों में भी हिंदी पूछा जाता है, ठीक है। तो छः, त्रय, ज्ञ, ये तीनों कौन से व्यंजन हैं, आपको जल्दी से जवाब देना है। तो दोस्तों इसमें right answer option number A, ये तीनों संयुक्त व्यंजन है, ठीक है। अब संयुक्त व्यंजन होने का क्या अर्थ है अभी आप खुद समझ जाएंगे। देखिए जो आपको छह देखने को मिलता है यह दो व्यंजनों से मिलकर बनता है, ठीक है। अब किससे किससे मिलकर बनता है, तो ये आधा क प्लस स से मिलके बनता है, पेटखरुआ स से, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपने छह को समझ लिया, छतरी वाला छह, त्रय को समझ लीजिए, ठीक है। जो त्रय है ये दोस्तों आधा तय प्लस र से मिलके बनता है, ठीक है। तो ये भी पूछ लिया जाता है इनका मेल, ठीक है, या फिर ये कैसे बनते हैं, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब ज्ञ की भी बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको उम्मीद है कि क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। ज्ञ, तो एक मिनट, क्या है कि पेन कभी-कभी फिसल जाता है, राइट। तो ज्ञ का निर्माण कैसे होता है दोस्तों, तो इसमें आधा ज प्लस इ मिलके इसका निर्माण करते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर इकतालीस देखते हैं। आग कौन सा शब्द है बताइए। ए है तत्सम, बी है तद्भव, सी है देशज, डी है विदेशज। तो दोस्तों आग जो है वो तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या होगा, अग्नि होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा। और यहाँ पे अगर आपको थोड़ा सा मैं क्लियर करके चलूं कि तत्सम क्या होता है, तद्भव क्या होता है, तो सिंपल शब्दों में समझिएगा। संस्कृत के वे शब्द जो जैसे कि तैसे प्रयोग होते हैं वर्तनी में, उनको हम बोल देते हैं तत्सम, ठीक है। और उन्हीं संस्कृत शब्दों का अगर हम अपने भाषा में प्रयोग करते हैं या तोड़ फोड़ के प्रयोग करते हैं तो उसी को बोल देते हैं तद्भव, ठीक है। जैसे अगर हम यहीं पे बात किए हैं अग्नि, ठीक है, हर्ष, और उसी को अगर हम तद्भव में प्रयोग करते हैं तो आग, ठीक है। और फिर हर्ष का क्या होता है दोस्तों, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर बयालीस देखते हैं।
ईमानदारी कौन सा संज्ञा है बताइए, ईमानदारी में कौन सा संज्ञा है? ए है व्यक्तिवाचक, बी है भाववाचक, सी है समूहवाचक, डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें भाववाचक संज्ञा सही जवाब होगा। देखिए ईमानदारी हो गया, करुणा हो गया, दयालुपन हो गया, इसमें क्या है, भाव ही तो होता है, तो ये भाववाचक संज्ञा हो जाते हैं, ठीक है। वैसे आप लोगों के लिए यहाँ पे मैंने चार्ट ऐड कर दिया है, ठीक है, कि आप यहाँ पे संज्ञा के बारे में थोड़ा पढ़ के बढ़ेंगे कि व्यक्तिवाचक संज्ञा में क्या आता है, राम, मोहन, सीता, राजू, ठीक है। उसके बाद स्थानवाचक में कोई फेमस लोकेशन जैसे दिल्ली, बेंगलुरु, इंग्लैंड। अगर बात करें वस्तुवाचक में कोई वस्तु हुआ, ठीक है, जैसे किताब, कलम, बालक, गाय, फल, बाघ, ये सब क्या है, वस्तुवाचक है, ठीक है। अगर भाववाचक की बात करें तो यहाँ पे जैसे हमने बात किया प्रेम, शांति, दया, सहानुभूति, न्याय, ये सब क्या है, भाववाचक संज्ञा है। यहाँ पे देखिए विशेषणवाचक संज्ञा क्या है, अगर किसी संज्ञा का किसी शब्द के द्वारा विशेषता बताई जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों, विशेषणवाचक संज्ञा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए गरीबी, तो गरीबी शब्द से क्या होता है, एक इंसान की स्थिति बताई जाती है, उसकी विशेषता बताई जाती है कि वह इंसान निर्धन है, ठीक है। तो ऐसे संज्ञाओं को बोलते हैं विशेषण। और यहाँ पे द्रव्यवाचक संज्ञा में क्या है, तेल, घी, पेट्रोल, ठीक है। तो आप इनको फ्रिक्वेंटली रिवाइज करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तिरालीस देखिए क्या है, जिसको तैंतालीस भी आप बोलते होंगे, राइट। <laughs> ख्याल कौन सा शब्द है बताइए। तो इसमें दोस्तों राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, विदेशज। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौवालीस, देशभक्ति में कौन सा समास है दोस्तों? तो ए है कर्मधारय, बी है तत्पुरुष, सी है द्वंद्व, डी है द्विगु। तो प्रश्न नंबर चौवालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कौन सा समास है, तत्पुरुष समास, ठीक है। देश के लिए भक्ति, ठीक है, तो के लिए शब्द का जहां पे प्रयोग आपको देखने को मिले तो तत्पुरुष समास हो जाता है, याद रखिएगा। यहाँ पे, अ, समास का भेद दिया हुआ है, इन्हें देख लीजिएगा। पहचान के लिए आपके लिए एक अलग से सीरीज तैयार की जाएगी इसी चैनल पर, तो वहाँ पे आप हिंदी डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पैंतालीस, ठीक है। व्याकरण जानने वाला वाक्य, ठीक है, जो व्याकरण जानता है उसके लिए अगर एक वाक्य प्रयोग किया जाए, एक शब्द प्रयोग किया जाए, ठीक है, तो वो क्या होगा? तो दोस्तों व्याकरण जानने वाले को हम बोलते हैं व्याकरण, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर छियालीस देखते हैं, गाल बजाने का क्या अर्थ है? तो दोस्तों ऑप्शन पढ़ लीजिएगा ध्यान से, उम्मीद है कि इसका जवाब आपको आता होगा। तो गाल बजाने का अर्थ होता है डिंगे हाँकना, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सैंतालीस देखते हैं, अगर मगर करने का क्या अर्थ है? तो दोस्तों अगर मगर अगर कोई करता है तो वो बहाना बनाता है, ठीक है। तो बहाना बनाने का अर्थ है अगर मगर करना एक क्या है, लोकोक्ति है, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 48, शुद्ध शब्द इसमें से छांटना है, ठीक है। तो देखिए प्रश्न में आपसे एग्जाम में पूछा जाता है शुद्ध शब्द छांटने का और शुद्ध वाक्य भी छांटने का पूछा जाता है, तो वो भी हम आपको कराएंगे, ठीक है। फिलहाल तो इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, सच्चिदानंद, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर 49 देखिए, दयानंद में कौन सा संधि है, तो बताइए जल्दी से। देखिए इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दीर्घ संधि, ठीक है। दीर्घ संधि क्या होता है दोस्तों, तो जैसे मान लीजिए या तो फिर लघु स्वर हो और दीर्घ स्वर के साथ मिल जाए, जैसे यहाँ पे क्या है, दयाधन आनंद, ठीक है, समझिएगा, दयाधन आनंद, ठीक है, दयाधन आनंद में आपको यहाँ पे दीर्घ प्लस दीर्घ देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो दीर्घ प्लस दीर्घ स्वर जब मिलते हैं तो भी दीर्घ संधि बनती है, लघु प्लस अगर दीर्घ मिले तो भी बनता है दोस्तों दीर्घ संधि, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का देखते हैं और इस तरह से हमारा सेशन संपन्न होगा। लास्ट क्वेश्चन क्या है, जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं, ठीक है। तो ए है दावानल, बी है कामानल, सी है बड़वानल, डी है जठरानल। तो दोस्तों इसमें right answer option number A दावानल बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा जंगल में आग लगने वाली घटना जो होती है उसको एक शब्द में दावानल कहते हैं। जो पेट में आग लगती है उसको हम बोलते हैं जठरानल बोल सकते हैं आप, ठीक है। और एक आग और लगती है दोस्तों, वो लगती है समुद्र में, ठीक है। तो समुद्र में ऐसा माना जाता है कि जब लहरें आपस में टकराती हैं तो आग लगता है, जिसको हम बोलते हैं बड़वानल, ठीक है। और इस तरह से आपका सेशन कंप्लीट होता है। और फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है, कि आपको ये टेस्ट सीरीज कैसा लगा, और जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने कितने करेक्ट किए हैं, ठीक है। अब मैं मिलूंगा अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय।